पुरानी से पुरानी झाइयाँ हैं, डार्क स्पॉट्स, पिगमेंट हैं, तो दही को एक बार मेरे तरीके से लगा के देख लो।
से ढाई साल पहले की पिक्चर है, इसको देख के कोई कह सकता है कि मेरी स्किन ऐसी भी हो सकती है, बट बिलीव करिए ऐसी हो गई। कैसे?
को बनाने के लिए हमने सबसे पहले लेना है ये एक चम्मच पाउडर। ये आपके स्किन के डार्क स्पॉट्स के ऊपर काम करता है, पिंपल के ऊपर काम करता है, एक्टिव एक्ने है तो उसको ड्राई अप करता है। क्या है ये? ये है फुलर अर्थ यानी कि मुल्तानी मिट्टी। मैंने आपको दिखा दिया कौन सा मुल्तानी मिट्टी आपको यूज करना चाहिए, कौन सी ब्रांड का आपके पास है, आप उसको आप ले सकते हैं, ठीक है। इसके साथ में जो दूसरी चीज़ हम डाल रहे हैं ये है हमारी स्किन को प्योर करने का सबसे बेहतर और सदियों पुराना नुस्खा, वो है चंदन का पाउडर। चंदन का पाउडर जब भी आप अपने चेहरे पर लगाते हैं ये हमारे टेक्सचर को इम्प्रूव करता है। खुरदरे से खुरदरा अगर स्किन भी होगा ना, वो भी चंदन पाउडर रेगुलर लगाने से आप देखेंगे कैसे एकदम सॉफ्ट और स्मूथ मक्खन के जैसे हो गया। अब यहाँ पर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक चम्मच दूध, कच ये सूखा हुआ दूध है यानी कि मिल्क पाउडर है। मिल्क पाउडर जब हम किसी चीज़ में ऐड ऑन करते हैं ये हमारे कलर को फेयर करता है, ब्राइटन अप करता है और स्किन को दो से तीन टोन तक लाइटन अप करता है। अब क्योंकि मुल्तानी मिट्टी स्किन को टाइट करेगी, चंदन हमारी स्किन को जो हमारा टेक्सचर है उसके ऊपर काम करेगा और कच्चा जो मिल्क पाउडर मैंने डाला है ये हमारी स्किन को ब्राइटन अप करेगा। इसके साथ में हम इसमें मिलाएंगे कोई भी एक सोर्स विटामिन सी का। मैं इसमें डाल रही हूँ टमाटर का पल्प यानी कि टमाटर का रस। साथ में मैंने डाली है चुटकी भर हल्दी। हल्दी ज़रूर से ज़रूर मिलाएगा। अब आप इस पेस्ट को बना सकते हो या तो रोज़ वाटर के साथ में या कच्चे दूध के साथ में या फिर दही के साथ में। अगर मेरी मानिए तो दही के साथ बनाइएगा क्योंकि दही हमारी स्किन को लाइटन अप करता है, सॉफ्ट और मुलायम करता है। दही में पाए जाने वाले ऐसे तत्व होते हैं जो हमारे स्किन के कॉम्प्लेक्शन के ऊपर बहुत अच्छा काम करते हैं। तो अच्छे से मैंने देखिए इसको मिक्स कर लिया है, जिस तरीके से मैंने मिक्स किया है। आप ये इतना सारा बना के स्टोर करके भी रख सकते हैं, कम से कम पाँच से छः बार के लिए आप इसको स्टोर बना के रख सकते हैं।
तो देखा कितना सिंपल है इस रेमेडी को बनाना, इसको लगाना भी बहुत सिंपल है, बस आप एक बार देख लीजिएगा, ठीक है। आगे बढ़ने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करना चाहूंगी कि 31% लोग ऐसे हैं जो अभी भी चैनल को बिना सब्सक्राइब किए देख रहे हैं, एंजॉय करते हैं, रेमेडीज को यूज करते हैं, मुझे कमेंट भी करते हैं, लेकिन मेरी प्यारी बहनें बहुत ज्यादा सिंपल हैं, बहुत ज्यादा सीधी हैं, इनको नहीं पता है कि इनका ये बूस्टअप होता है हमारे लिए। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं, मुझे कमेंट करके आप क्वेश्चन पूछते हैं या लाइक देते हैं, ये मुझे अच्छा लगता है, मुझे बूस्टअप मिलता है और मेरी ग्रोथ होने में हेल्प करता है। अगर आप पेज को फॉलो नहीं करेंगे, सब्सक्राइब नहीं करेंगे तो हो सकता है मेरा पेज आपको रिकमेंड ना किया जाए, इसलिए सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, फॉलो जरूर कर लीजिएगा और लाइक करके कमेंट करके बताना जरूर क्या लगा आपको मेरी रेमेडी में अच्छा और क्या नहीं भी अच्छा लगा, ठीक है, मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। चलिए अब लगाने का प्रोसेस देख लेते हैं कैसे हमने इसको लगाना है। सबसे पहले हमने अपने फेस को क्लीन करना है। रोज वाटर के साथ में मैंने स्प्रे किया अपने चेहरे के ऊपर। इसके बाद में हमने इस रेमेडी को लगाना है, ठीक है। हल्का सा गीला जरूरी है, तो आप या तो जाके फेस वॉश कर लो और हल्का सा गीला गीला रखना, टॉवल के साथ में रगड़ रगड़ के फेस को पोंछ मत लेना। और ये नेचुरल सा एक प्रोसेस है, कभी भी आप फेस वॉश करते हो तो रगड़ रगड़ के पोंछना नहीं चाहिए, उसको नेचुरली सूखने देना चाहिए पानी को, ठीक है।
और इसके बाद में अब हम अपने पैक को लगाएँगे। अच्छे से लगाना है, गर्दन वर्दन सारा लगा लीजिएगा बढ़िया से, हाथों पैरों पे भी आप इसको लगा सकते हो अगर स्किन बहुत ज्यादा डार्क हो गई आपकी तो, ठीक है। अच्छे से लगाएँगे और इसको हमने कंप्लीटली सुखाना है। कंप्लीटली इन the sense ये कम से कम 10 से 15 मिनट आपके चेहरे के ऊपर रहना चाहिए। वैसे ये कंप्लीट ड्राई एकदम पाउडर की तरह नहीं होगा क्योंकि हमने इसको दही के साथ में बनाया और दही सूखता नहीं है, ठीक है। तो हम इस एटलीस्ट इसको 10 से 15 मिनट के अपने चेहरे के ऊपर छोड़ देंगे, जो कि मैंने भी छोड़ा। 10 से 15 मिनट के बाद में इनफैक्ट मुझे थोड़ा ज्यादा टाइम लग गया क्योंकि मैं बिजी हो गई थी दूसरे काम में, तो मैं पंद्रह, अठारह, अठारह या 20 मिनट हो गए थे। उसके बाद में हम इसको हल्का हल्का सा गोल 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 घुमाते हुए हमने इसको रिमूव करना है, ठीक है। हल्का हल्का सा घुमाएंगे, उसके बाद में हम इसको कंप्लीटली वॉश कर देंगे। लास्ट में हमने क्या करना है, हमने अपने चेहरे के लिए एक क्रीम तैयार करनी है जो कि इसके बाद का हमारा बेस है, वो कंपलसरी है, उसको लगाना ही लगाना है। इसके लिए मैंने लिया है एलोवेरा जेल और इसके ऊपर मैंने डाली है दो ड्रॉप कोकोनट ऑयल की, सिर्फ दो ही ड्रॉप डालनी है, ज्यादा कुछ नहीं करना है। हल्का सा हमने इसको मिक्स करना है अच्छे से और ये क्रीम हमारी तैयार है विटामिन ई की। इसको अपने चेहरे के ऊपर अच्छे से लगा के हमें दो मिनट की खाली मसाज करनी है। ये जरूरी है, कंपलसरी है, इसलिए क्योंकि अब सर्दियां शुरू हो रही है और सर्दियों में स्किन ड्राई हो जाती है और पैक लगाने के बाद में अक्सर ड्राई होती है। फिर आप बोलोगे रेखा दी हमारी स्किन ड्राई हो गई, तो वो कारण कुछ कुछ गलत नहीं होता है, एक नेचुरल प्रोसेस होता है। फेस वॉश करने के बाद में जब भी आप कोई पैक लगाते हैं तो स्किन ड्राई होती है, उसके बाद में आपने ये सोल्यूशन लगाना कंपलसरी होता है। और सर्दियों में तो स्पेशली अब सर्दियां शुरू हो रही है, ऐसे में अपनी स्किन के ऊपर कोई ना कोई सोल्यूशन आपको जरूर से जरूर लगाना। और ठीक है जी, होप करूंगी ये रेमेडी भी आपको बहुत ज्यादा पसंद आएगी। कहां से मेरा वीडियो देख रहे हैं कमेंट करके बिल्कुल बताना भूलना मत, क्योंकि।